नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली हमारे पास है और आप भी ज़रा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जो ये रिंग फिंगर है ना, जो ये अनामिका उंगली है ना आपकी, इसके नीचे का जो ये भाग है ये एक गड्ढानुमा इस पे बन गया है, बहुत ज़्यादा बैठ गया है। और ये है सूर्य। सूर्य मतलब सूरज, जो हर तरह की ऊर्जा का स्रोत है। देखिएगा, अगर हम इस धरती पे हैं ना तो केवल इसी सूरज की वजह से है। भले ही धरती और चाँद की अपनी भूमिका है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये सूर्य ही है। अगर आप प्रैक्टिकल रूप से देखें, सूरज की किरणें इस धरती पे नहीं पड़े तो जीवन की संभावना खत्म हो जाएगी, यानी पृथ्वी पर जीवन की संभावना ना के बराबर रहेगी, रहेगी ही नहीं। और सूर्य का संबंध सिर्फ प्रकाश से नहीं है, हमारा हर पल जो जीवन चल रहा है सिर्फ इसी की वजह से चल रहा है, ठीक है। और अगर हमारा भीतरी सूर्य, एक सूर्य बाहर होता है जो आप देखते हैं, एक सूर्य हमारा अंदर होता है, अगर वो बिल्कुल डैमेज हो जाए, जैसे आपकी हथेली में है, ऊर्जा प्रोवाइड करना छोड़ दे, पूरी तरह से ऊर्जा को प्रोवाइड नहीं कर पा रहा हो, तो ऐसी स्थिति में आपके प्रयास पूरी तरह से सफल नहीं होते हैं। आप जितनी मेहनत करते हैं, जितना परिश्रम करते हैं, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट आपको नहीं मिल पाता है। आपके अंदर जो क्वालिटी है, आपके अंदर जो योग्यता है, चीज़ें उस प्रकार से उभर कर नहीं आती हैं, निखर करके नहीं आती हैं। आप व्यापार कर रहे हैं, निश्चित मानिएगा अगर आपका सूर्य ऊर्जा नहीं प्रोवाइड कर रहा है तो आपके व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पाएगा जिसके लिए आप अपना सर्वस्व निछावर कर रहे हैं, अपने को पूरी तरह से खपा रहे हैं। वो ब्रांड नहीं बन पाएगा आपका व्यवसाय, वो नाम नहीं कमा पाएगा जो उसको कमाना चाहिए, जिसके लिए आपने जो है बहुत सारी कल्पनाएँ की हैं। ऐसी स्थिति में आप अगर नौकरी करते हैं तो उसमें भी वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जो ग्रोथ वास्तव में मिलनी चाहिए, जो जिसके आप हकदार हैं। एक सहजता से, एक सरलता से वो रास्ता नहीं मिल पाता है जो मिलना चाहिए।
और आर्थिक रूप से व्यक्ति कमज़ोर रहता है। आर्थिक रूप से कहीं ना कहीं ये कमजोरी देता है और सफलता के स्तर को घटाता है। जो इच्छाएँ हैं उन इच्छाओं की पूर्ति होने में संदेह रहता है। काम में कहीं ना कहीं अड़चने आना, कामों का विलंब होना, इस चीज़ को ये दिखाता है। दूसरी, ये हाथ जो होता है ना, ये हमारा शरीर का एक अंग है और ये भाग यहाँ पे इस प्रकार से बैठ जाए, ऊर्जा प्रोवाइड ना करे, तो इसका मतलब होता है आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं शारीरिक स्वास्थ्य, खुशहाली, उत्साह, ऊर्जा, इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ती है। अगर आप सूर्य क्रिया करते हैं और परस्पर ढंग से करते हैं जो इसकी विधि है, और कोई अगर गुरु अगर बता दे आपको कि किस प्रकार से सूर्य क्रिया करनी चाहिए, किस प्रकार से सूर्य की पूजा करनी चाहिए, तो इसके जो है जादुई फायदे मिलते हैं व्यक्ति को। आपको सूर्य क्रिया मैं दूंगा, विधिवत तरीके से आपके व्हाट्सअप नंबर पे दूंगा। आप अगर इसको उसी विधि के अनुसार श्रद्धा भावना से करें तो प्रैक्टिकल क्रिया है, वैज्ञानिक क्रिया है। आधुनिक विज्ञान भी उस क्रिया को जो है बहुत ज़्यादा महत्व देता है, ये समझ लीजिएगा। यकीन मानिएगा, आपका सूर्य अगर भव्यता देने बैठ जाए, ऊर्जा प्रोवाइड करना करने बैठ जाए, तो शारीरिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये हमेशा आपके साथ होंगे। आपके शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में होंगे तो यकीन मानिएगा आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी होगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन बड़ी सहजता से चलेगा। सूर्य क्रिया बहुत बढ़िया क्रिया है। सूर्य क्रिया का मतलब है अपनी भीतरी सूर्य को जागृत करना, क्योंकि आपके अंदर भी एक सूर्य है ना, वरना आप शरीर का तापमान कायम थोड़ी रख पाते, नहीं रख पाते। तो सूर्य को जो है जागृत करना है आपने सूर्य क्रिया के द्वारा, और जीवन में बदलाव लाने की कोशिश करना है, जीवन में बदलाव लाना है। अब निश्चित रूप से अगर ये प्रोवाइड कर ले ऊर्जा तो क्या होगा? यहाँ पे देखिएगा, एक रेखा जारी है ना, एक रेखा ये जारी है, एक रेखा ये जारी है और ये हृदय की रेखा है। फिर दो रेखाएँ ये जाती हुई और यहाँ पे यस का साइन बन रहा है। ठीक है, आपका ये त्रिकोण निश्चित रूप से जो है अपना काम करने बैठ जाएँगे। आपका ये वर्ग निश्चित रूप से अपना काम कर, बन करने बैठ जाएगा, त्रिकोण और चतुष्कोण। और फिर क्या होगा, करियर और धन की रेखा के अनुसार जीवन काल का छियालीसवां वर्ष या जीवन काल के अड़तालीस से चौवन वर्ष के बीच में दो समय ऐसे हैं कि आपको अपनी अचल संपत्ति का लाभ मिल सकता है। मकान वगैरह अपना घर का जो है लाभ मिलने की प्रबल संभावना है। जीवन काल के छियालीसवें वर्ष में, पैंतालीसवें पूरा होते होते मिल जाएगा या छियालीसवें वर्ष में कामना पूरी हो जाएगी, नहीं तो अड़तालीस से चौवन वर्ष के बीच में तो बहुत अच्छे योग बने हैं। निश्चित रूप से चिंता करना आपको छोड़ना पड़ेगा। अब ये अच्छी स्थिति में आ जाती हैं तो त्रिकोण बताता है जिस काम के लिए आप मेहनत कर रहे हैं, मनी मकान बनाने की सोच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो सफल होगा, उस और ये इशारा करती है। दूसरी बात, व्यक्ति को कहीं ना कहीं ऊर्जा प्रोवाइड हो जाए तो व्यक्ति को ये बुद्धिमान बनाता है, कला का पारखी बनाता है और सिद्धहस्त बनाता है। इस निशान का होना अपने आप में व्यक्ति के धनी होने की निशानी होती है। संभव होता है, असंभव नहीं होता है। ऐसा व्यक्ति धनाढ्य व्यक्तियों की सूची में अपना स्थान बनाए। पैतृक रूप से कितना भी निर्धन हो, आर्थिक संपन्न ना भी हो, तो भी अपनी प्रतिभा के बल पर ऐसा व्यक्ति बहुत धन कमाता है और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को हासिल करता है। ये आपकी हथेली का ये बना रहा है, ये बता रहा है कि अगर सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड करे तो यश की प्राप्ति होगी, आपको यश मिलेगा जीवन में। ये चतुष्कोण बता रहा है कि धन, प्रतिष्ठा, मान सम्मान में वृद्धि होगी अगर सूर्य क्रिया द्वारा सूर्य भव्य हो जाता है तो। और कहीं ना कहीं व्यापार में अगर जाएँगे तो मल्टीपल सिटी का व्यापार आपका होगा। ये इस प्रकार से चीज़ों को बता रहा है। क्या करना है आपको? केवल सूर्य क्रिया करना है और एक सूर्य क्रिया के द्वारा जीवन को बदलना है। और ये देखिएगा, बुद्धि चातुर्य आपके अंदर बहुत अच्छा है। जिस भी क्षेत्र में काम करते हैं उसका बेसिक नॉलेज आप बहुत अच्छा रखते हैं। ये आपकी हथेली बता रही है। यहाँ पे देखिएगा एक सुंदर सा जो है फूल भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिएगा एक त्रिकोण भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये इस बात का द्योतक है कि व्यक्ति कहीं ना कहीं रहस्यमयी विद्याओं की तरफ भी आकर्षित होता है। व्यक्ति कहीं ना कहीं जो है एनालिटिकल स्वभाव भी रखता है। एक रिसर्च की भावना भी व्यक्ति के अंदर है। लेकिन अभी देखो ये वाला क्षेत्र, यहाँ पे एक से एक रेखाएँ निरंतर, भले ही इस वाले क्षेत्र में हो भी है, आऊँगा इस पे, लेकिन ये ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। अनेक रेखाएँ उद्गम होती हुई दिखाई दे रही हैं। ये कहीं ना कहीं मस्तिष्क रेखा को, इस रेखा को और इस रेखा को भेद रही हैं, इस पे प्रभाव डाल रही हैं। जब इस रेखा को भेदती हैं किसी भी प्रकार से तो करियर और धन प्रभावित होता है। करियर की स्टेबिलिटी में थोड़ा अनबैलेंस लाने की कोशिश करता है। धन हथेली में करोड़ों आ जाए, अरबों आ जाए, हथेली में धन नहीं टिकता है। अगर दस रुपये आ रहा है, आपको बहुत उत्साह है कि दस रुपये आएगा, मैं ये करूँगा, लेकिन ऊपर से जो है बारह रुपये का खर्च आ जाता है और कहीं ना कहीं दो रुपये अपनी तरफ से डाल के और वो खर्च पूरा करना पड़ता है। हथेली में पैसा टिकना मुश्किल हो जाता है। दूसरी बात, ये रेखाएँ जितनी ज़्यादा आने बैठ जाए, मन में उतनी उलझन, उतनी कन्फ्यूजन की स्थिति, उतनी निर्णय लेने की क्षमता में असर और हल्का सा तनाव की स्थिति ये डालती हैं। और कहीं ना कहीं ये बढ़ने बैठ जाए तो जीवन में संघर्ष आने वाला है, इसकी दस्तक देती हैं। और फिर इसका प्रभाव आपके मन मस्तिष्क पे सबसे ज़्यादा पड़ता है। आपकी डेवलपमेंट, आपकी प्रोग्रेस बहुत तीव्र गति से रुकनी शुरू हो जाती है। आर्थिक रूप से ये कमज़ोर करने बैठ जाती है, सफलता के स्तर को घटाती है और फिर इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, आपके रिश्तों पे पड़ता है, आपके काम पे पड़ता है। तो अभी ये बहुत लिटिल कहते हैं जिसको, आंशिक रूप से उभी उभर ही रही है, इनको यहीं पे रोकना है प्राकृतिक क्रिया द्वारा। तो क्या बना सबसे प्रमुख आपकी क्या बनी? सूर्य क्रिया और प्राकृतिक क्रिया। ये दो क्रियाएं अपने जीवन काल में आपको करना ही करना है जीवन बदलने के लिए। ये सबसे महत्वपूर्ण है। जब ये आप करेंगे तो निश्चित मानिएगा जीवन में जादुई तरीके से बदलाव होना शुरू हो जाएगा, यकीन मानिएगा। केवल हाथ पड़ने से कुछ नहीं होता है, कर्म करने से ही जो है जीवन में सफलता की प्राप्ति होती, चीज़ों का मिलना शुरू हो जाता है। अब थोड़ा सा जो है हथेली को देखते हैं। यहाँ पे सबसे अच्छी बात अगर आपको लगेगी, ये बृहस्पति की, बृहस्पति का पर्वत है। यहाँ से जो उंगली जा रही है ये कर्व ले रही है, ये कर्व, कर्व ले रही है मिडिल फिंगर की तरफ। ईश्वर में विश्वास बहुत ज़्यादा है, धार्मिक भावनाएँ भी आपके अंदर बहुत अच्छी हैं और एक उदार दिल वाला व्यक्तित्व है। और कहीं ना कहीं क्रूरता, निष्ठुरता आपके अंदर नहीं है। एक दयालुपन वाला व्यक्तित्व भी है। और विषम से विषम परिस्थिति क्यों ना आ जाए, ईश्वर में पूर्ण विश्वास बना रहेगा और ये ता उम्र रहेगा, क्योंकि ये नेचुरल गुण है, ये बदलते नहीं हैं, ये व्यक्ति के पूरे जीवन भर रहते हैं। चाहे हथेली कितनी बदले, कुंडली कितनी बदल जाए, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ये नेचुरल गुण बने रहते हैं क्योंकि ये गुरु के गुण हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली सीधी खड़ी है, हल्की टर्न ले रही है। जब ये सीधी खड़ी होती है, लंबी होती है, तो व्यक्ति मेहनती होता है, मेहनत करने में कायरता नहीं आती है। आप भी मेहनती हैं, कर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्ति हैं, लेकिन हल्का सा तना झुकाव है इसका इसकी तरफ, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा है। ये यकीन मानिएगा, आपको जो कुछ भी मिलेगा केवल और केवल अपनी मेहनत और अपने पराक्रम से ही मिलेगा, चाहे वो अरबों में मिले, खरबों में मिले, चाहे वो जो है एक रुपये में मिले, लेकिन अपने पराक्रम और अपनी मेहनत से ही मिलेगा। दूसरी बात, कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही सफलता की आपको प्राप्ति होगी। ये शनि के नेचुरल गुण हैं, ये भी हमेशा बने रहेंगे। अब एक चीज़ और देखिएगा, सूर्य की उंगली पूरी तरह से झुक रखी है और ये भी मिडिल फिंगर की तरफ झुक रखी है। ऐसे में ये वर्तमान समय को भी बताती है कि व्यक्ति के अंदर यश पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत तीव्र गति से जागृत होती हुई दिखाई दे रही है और आपके अंदर है। अब यहाँ पे देखिएगा, दोनों उंगलियां आपकी जो है बराबर हैं, जो सूर्य की उंगली है, बृहस्पति की उंगली है, दोनों बराबर हैं, दोनों शनि की उंगली से छोटी हैं। जब ये बराबर होती हैं तो क्या बता रही हैं, कहीं ना कहीं आप धन और यश की भूख आपके अंदर है, पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और मात्र जीवन का लक्ष्य इस समय यही दिखाई दे रहा है। ये आपकी जो है यहाँ पे उंगलियां बताती हुई नजर आ रही है। अब आगे चलते हैं, दूसरी रेखा को दिखा, दूसरी उंगली को देखते हैं, देखिएगा। अब देखिएगा, यहाँ पे जो ये आपकी मरकरी उंगली मरकरी का माउंट है, उसकी उंगली सीधी खड़ी है और सूर्य की उंगली के पहले पोरवे तक यहाँ पे पहुँचती हुई नजर आ रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ है, अत्यंत श्रेष्ठ। ऐसा व्यक्ति को अगर आप देखेंगे, कहीं ना कहीं आपको ये व्यापारी वर्ग का व्यक्ति दिखेगा। अगर ऐसा व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो कहीं ना कहीं अच्छी पदवी पे रहेगा, उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, अपने जीवन में श्रेष्ठता हासिल करता है, अपने जीवन काल में सफलता को हासिल करता है। अब क्यों करता है, ये गुण आपके अंदर भी है। ऐसा व्यक्ति अपने ही बलबूते पर कुछ करने वाला होता है और ये गुण आप में सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है। जब कनिष्ठा अपनी स्थान पे लंबवत सीधी खड़ी हो, ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता ही है, कुछ ऐसा करने की फितरत में रहता है कि अच्छे कार्यों को किया जाए और उन अच्छे कार्यों के लिए लोग उन्हें सदैव याद रखें। और ये यहाँ पे श्रेष्ठ अवस्था में आपकी उंगली दिखाई देती हुई नजर आ रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी हथेली में हृदय की लकीर इस प्रकार से जा रही है, लेकिन पूरी नहीं पहुँच रही है, केवल बृहस्पति पर्वत को टच कर रही है, टच मात्र कर रही है। सुबह उठते ही तीन चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचता है व्यक्ति। एक तो मनी के बारे में, धन किस प्रकार से मैनेज किया जाए, किस प्रकार से धन जीवन में आए। दूसरा, फिजिकल बॉडी की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान जाता है, अपने को मेंटेन कैसे रखा जाए, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान कैसे दिया जाए। और तीसरी, कामुकता की तरफ भी व्यक्ति का ध्यान जाता ही जाता है। तीन चीज़ों के ऊपर सुबह उठते ही ध्यान जाता है। अब मस्तिष्क रेखा देखें, बहुत सुंदर है आपकी। यकीन मानिएगा, आपका बौद्धिक स्तर अत्यंत श्रेष्ठ है, विवेकवान व्यक्तित्व आपका है और अपने विवेक से हर समय सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए सुंदर योजनाएँ बनाते रहते हैं, चाहे वो धरती पे उतरे चाहे देर में उतरे, लेकिन योजनाएँ बनती रहती हैं। और जिस भी फील्ड में काम करते हैं, मस्तिष्क शक्ति का बहुत ज़्यादा प्रयोग आप करते हैं। यहाँ पे देखिएगा तो जीवन की रेखा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है। जीवन में निरंतर उन्नति का ये द्योतक है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना आपके अंदर बनी रहेगी, इसका ये द्योतक दिखाई दे रहा, बहुत अच्छा।
लेकिन यहाँ पे देखिएगा बहुत सुंदर तरीके से एक जो है इस प्रकार से जो है मछली का भी शानदार चिन्ह बन रहा है। केतु पे है, जिस ग्रह पे मछली का चिन्ह बनता है उसी ग्रह के अनुसार ये फल देता है। जरूरी नहीं केतु पे बनी है तो ये बृहस्पति की तरफ फल दे, जरूरी नहीं ये केतु पे बनी है तो सूर्य या शनि की तरफ फल दे, या आपको व्यापार के बढ़ाए, आपको धन दे। इसका काम अलग अलग है। ये भगवान का मत्स्य अवतार जिस प्लेनेट पे बैठता है उसके अनुसार फल देता है। केतु केतु निर्वाण का कारक होता है, केतु मोक्ष का कारक होता है, केतु जो है मुक्ति का द्वार होता है। केतु बहुत बड़ी चीज है इस जीवन काल में, भव्यता देता है। कैसी भव्यता? मोक्ष वाली, मुक्ति वाली, परिनिर्माण वाली। बड़े बड़े संत, बड़े बड़े महात्मा, बड़े बड़े जो है सिद्ध पुरुष जिस मुक्ति को पाते हैं, ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने जीवन काल के मुख्य उद्देश्य को उसी प्रकार मुक्ति के भाव में पाता है। कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल को पूरा भोग करके उसके बाद मोक्ष की प्राप्ति करता है। ठीक है ना? ये धार्मिक प्रवृत्ति को देती है। ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं धार्मिक प्रवृत्ति का होता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अध्यात्म के क्षेत्र में विकास पाएंगे और कई बार ये यात्राओं का मौका देता है, कई बार ये पैतृक संपत्ति का लाभ दिलाता है। अलग अलग चीज़ें हैं। और ये देख रहा है आपकी जो है बुध की तरफ। अगर सूर्य भव्यता में आता है, आपका भीतरी सूर्य जागृत अवस्था में आता है, अगर व्यापार कर रहे होंगे तो व्यापारिक सफलता बहुत ज़्यादा दे देगा। ये इसकी खासियत है, यहाँ पे बहुत बड़ी खासियत को देता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आपको क्या करना है, एक चीज़ का ख्याल रखना है। आपका अंगूठा बता रहा है कि जीवन में एक चीज़ का ख्याल जरूर रख लीजिएगा, जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन मत लीजिएगा। जल्दबाजी में अगर आप निर्णय लेते हैं तो नुकसान आपको भोगना पड़ेगा। सोच समझकर आप अपने जीवन काल में एनालिटिकल जो स्वभाव है उसको बरकरार रख के आप बड़े मामलों में, चाहे वो करियर धन का हो, चाहे वो परिवार का हो, कोई भी मामला हो, बहुत जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लें। बड़ा सोच समझकर डिसीजन लें और उस पर चले, सफलता मिलेगी।
यहाँ पे देखें, एक रेखा इस तरह से जो है जाती हुई दिखाई दे रही है। ये आपके अंदर राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता, लीडरशिप की क्वालिटी को बता रही है। एक रेखा इस तरह से जा रही है, ये अध्यात्म के गुणों में वृद्धि कर रही है और जैसे ही स्पष्ट और सुंदर हो जाएगा, दाम्पत्य जीवन उतना ही सुंदर, उतने ही अच्छा चलता है। या बृहस्पति के कुछ गुण हैं जो बेहतरीन अवस्था में आते हैं और अपने फल देते हैं। यहाँ पे एक मंगल की रेखा का उदयमान भी हो रहा है, यह अत्यंत श्रेष्ठ है, अत्यंत श्रेष्ठ है। जब ये स्पष्ट रूप में आएगी, आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। ईश्वर की जो कृपा आपके अंदर है, उसका प्रसाद मिलने में देरी नहीं होगी। आप में अच्छी प्रतिभा का सृजन होने वाला है, तीव्र बुद्धि आपके अंदर प्रयोग करने वाली है। आपके अंदर जो सोचने और समझने की शक्ति है, वो विशेष रूप से जागृत होने वाली है कुछ ही समय बाद। हो सकता है एक साल बाद हो, ज़्यादा से ज़्यादा 18 महीने के बाद ही आपको दूसरों का सहयोग कहीं ना कहीं मिलना शुरू हो जाएगा। ईश्वर की जो कृपा है उसका प्रसाद मिलना शुरू हो जाएगा। कहीं ना कहीं आपके अंदर जो प्रतिभा है, जो तीव्र बुद्धि है, उसका प्रयोग करना आप आरंभ कर लेंगे। जो सोचने समझने की शक्ति विशेष रूप से है आपके अंदर, उसका आप प्रयोग करने पा, कर पाएंगे, उसको यूज कर पाएंगे और आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा। ये रेखा कह रही है। यहाँ से देखिएगा, इस प्रकार से जो है चीज़ बन रही है। निश्चित रूप से आपको आने वाले समय में अचल संपत्ति का लाभ होगा और हो सकता है आपके पास जमीन जायदाद हो तो उससे बड़ा लाभ होगा। लकड़ी का कोई काम कर रहे होंगे तो सूर्य जब अपनी भव्य अवस्था में आएगा, उस अवस्था में जो है कहीं ना कहीं जो है आपको बड़ा लाभ होगा। कागज का काम कर रहे हैं तो उसमें बड़ा लाभ होगा। नाव या बोट का काम कर रहे हैं उसमें बड़ा लाभ होगा। जमीन जायदाद का काम करेंगे, बड़ा लाभ होगा। लेकिन हर चीज़ में विस्तार तभी मिलेगा, फैलाव तभी मिलेगा, यश और कीर्ति तभी मिलेगी, सफलता तभी मिलेगी जब आपका सूर्य भव्य अवस्था में आएगा। बिना सूर्य का कुछ नहीं है, बिना ऊर्जा का कुछ नहीं है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे अगर देखेंगे आप, ये अंगूठा है, इसके नीचे का भाग जो है अच्छा खासा उभरा हुआ है, बहुत सुंदर है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, सुख की कामना बहुत ज़्यादा रखना, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित होना, उसको पाने के लिए प्रयासरत रहना, प्रयास करना, लग्जरी की तरफ आकर्षित होना, चकाचौंध की तरफ, ग्लैमर की तरफ आकर्षित होना, ये चीज़ रहने वाली है।
लेकिन यहाँ पे बृहस्पति थोड़ा बैठे हुए हैं, ये अच्छा खासा उभरा हुआ है। ऐसे में कहीं ना कहीं किसी चीज़ को लेके व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोच रहा होता है, चिंता भी कर रहा होता है और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी देखिए तो पूर्णता नहीं आती, कहीं ना कहीं अभाव की स्थिति बनी रहती है। इस चीज़ को ये दिखाता है और थोड़ी सी जो है मानसिक परेशानी को जन्म देता है। निम्न मंगल और उच्च मंगल अत्यंत श्रेष्ठ है। पराक्रम आपका बहुत अच्छा है, सुंदर पराक्रम के स्वामी है, एनर्जेटिक स्वभाव यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो साधारण भाव में बैठ गए हैं और ये धन के ग्रह हैं, बृहस्पति हैं। आपकी हथेली में वर्तमान समय में कुछ समय के लिए ये साधारण अवस्था में बैठे हुए हैं और इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। लेकिन हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता आपके अंदर रहेगी, फिर भी परोपकार की भावना भी रहेगी। आर्थिक पक्ष बहुत ज़्यादा डवाडोल नहीं जाएगा, ठीक ठाक रहेगा। हाँ, यश की प्राप्ति के लिए अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा, इस तरफ झुकाव ज़्यादा बना रहेगा। एक स्वतंत्रता, एक लीडरशिप की चाह रखने वाले होंगे। ये आपकी हथेली का मरकरी का माउंट बता रहा है। यहाँ पे अगर देखें भाग्य स्थान बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। यहाँ पे जो है इस प्रकार से जो है चीज़ें चल रही हैं। बकरी सा भी है, कार्यों में विलंब होना, कार्यों में कहीं ना कहीं अड़चन आना, कई बार दुखी होना, जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी कमी आना, थोड़ा आलस्य आना, बेवजह की परेशानियां आ जाना, इस चीज़ को भी दिखाता है ये। सूर्य के बारे में हमने बात कर ली है। यहाँ पे दो तीन रेखाएं हैं ऊपर की ओर जाते हुए, सेवा भाव आपके अंदर दे रही है। व्यापार के गुण अत्यंत श्रेष्ठ हैं, वाणी की श्रेष्ठता हमेशा बनी रहेगी। अपनी बात को किस प्रकार से रखना है, कहाँ पे अपनी बात को किस प्रकार से कहना है, किसके सामने कौन सी बात कहनी है, क्या बोलने का सलीका होता है, किस प्रकार से बोलने का सलीका होता है, ये चीज़ आपके अंदर है। अपने को पूर्ण रूप से व्यक्त करने की क्षमता बुध के कारण आपके अंदर है। चंद्रमा अत्यंत श्रेष्ठ है, लेकिन क्या है कि थोड़ा सा इस तरफ ढलता हुआ दिखाई दे रहा है और ये भी बहुत ज़्यादा उठ गया है। ऐसी स्थिति में अगर दोनों मिलते हैं, हाँ ये भी उठा होता तो अत्यंत श्रेष्ठ फल देता है, लेकिन ये दोनों एक, ये इस तरफ को भाग रहा है, ये इस तरफ को भाग रहा है, तो ऐसे में थोड़ा सा ये मन को गड़बड़ रखते हैं, थोड़ा सा ये कई बार इमोशनली परेशान भी करते हैं, कई बार मन अच्छा नहीं रहता है, कई बार ऐसे में नींद आने में दिक्कतों का हल्का सा सामना करना पड़ता है।
वैसे आगे अच्छा हो रहा है, ये अच्छा फल देगा, बहुत सुंदर फल देगा, कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाएगा, सब कुछ अच्छा देगा। लेकिन अभी हल्का सा शुक्र के साथ मिलकर थोड़ी सी जो है चीज़ों को गड़बड़ कर रखा है। अब यहाँ पे देखिएगा, तीन रेखाएं बहुत सुंदर हैं, अच्छी हैं। स्वास्थ्य की रेखा है, संपत्ति की रेखा है, सुख की रेखा है। जहाँ स्वास्थ्य आपका लगभग ठीक रहेगा, धन के लिए बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होंगे, आगे ऐसा समय आने वाला है। और अपने धन, सुख और ऐश्वर्य का भोग भी करेंगे। और ये भी बता रहे हैं कि पूर्व जन्म में काफ़ी उच्च कर्म किए हैं, जिसके कारण इस जन्म में मनुष्य योनि प्राप्त हुई है, अच्छा नॉलेज प्राप्त हुआ है और आगे अच्छा धन भी प्राप्त होगा। कहीं ना कहीं ईश्वर की कृपा आपके ऊपर सुंदर रूप में बनी हुई है। हाँ, इसका फायदा आने वाले समय में मिलेगा। और विशेषतर 48 से चौवनवें वर्ष का समय आपके जीवन में स्वर्णिम समय लेके आ रहा है। हाँ, अभी ये दोषयुक्त है तो कोई ना कोई चिंता कुछ समय तक के लिए जीवन में बनी रहेगी, इस बात का द्योतक है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से आपकी व्हाट्सएप नंबर पे लिख करके भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, अत्यंत शुभ आपके लिए रहने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।